आज है रिपब्लिक डे तो आप सबको हमारी तरफ से गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत सुपकामना है और जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि एक बहुत ही बुरा समझार है हमारे लिए क्योंकि दो दिन पहले मेरे को न्यूज आई थी कि जो मेरे नाना जी है वो एकस्पाइर हो गए है तो मैं वहां गया भी था तो आज जैसे चुट्टी है तो एक मन रहता है हमेशा कि जिस दिन भी चुट्टी हो तो मैं ब्लॉग बनाओं तो मन से आज बिल्कुल नहीं आ रहा था कि जो अपना रुटीन ब्लॉग हूँ वो शूट करूँ क्योंकि वो एक हैपिनेस होती अंदर तो वो बिल्कुल भी भी नहीं थी तो बस यही करना बस यही प्राथना करना चाहूंगा उस परमपिता से कि जो हमारे नाना जी थे उनकी आत्मा को सांती मिले वो अपनी लाहिम में उन्होंने हमेशा स्ट्रगल किया और हमें हमेशा ही स्पोर्ट किया है हर जगा पे हर तरीके से फाइनेंसिली और वैसे भी तो मैं आपके साथ यह आप यह सेयर कर रहा हूं का क्योंकि यह जो वीडियो है वो सेम ने का था जिस दिन उनकी डेठ हुई थी शाम के लगवग 3 बजे लगवग उनकी जो डेठ हो गय थी और यह जो बीडियो है लगब साड़े बारा एक वजे का है जब वो लंच कर रहे थे तो यह मेरे नाना जी की लास्ट बीडियो क्लिप है सेम डे की और काफी एजड होगे तो सच में बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा है उनके लिए बट चलो क्या कर सकते हैं एक दिन जो इस दुनिया में आया उसने जाना भी है हालांकि उनकी एज तो हो गए थी लेकिन होता है ना कि मतलब जो फैमिली मेंबर है चाहे वो अपनी एज कंप्लीट करके जाए या हाफ एज में जाए तो दुख तो उतना ही होता है दुख उसी को पता चलता है जिसका फैमिली करती थे और वीडियो को मैं यहीं पर एंड करूंगा नेक्स्ट इसको कंटिन्यू नहीं करना चाहूं कि मान विल्कुल भी नहीं है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक माइंड भी चेंज हो जाएगा बाबाई जैहिन जैभारत एपी रिपब्लिक डे